मुवी स्टार्ट होती है और हमारा में क्याइक्ट है जिसका नामें डग यह हमसे बाते कर रहा है यह कहता है बच्पन में जब आप होते हो तो आपको अलग-अलग चीज़े खही जाती है कि life easy नहीं है आपको हमेशा बहुत ही hard मेहनत करने बढ़ती है उसके बाद कुछ भी मिलता है पर डग हमसे कहता है कि summer मुझे ऐसा नहीं लगता मैं कुछ भी कर सकता हो इस तरह से हो feel करता है डग अपने parents के साथ उसके lake house में चुट्टे मनाने के लिए आता है डग intelligent होता है और हमेशा अपने books में रहता है उसके parents के सला देते हैं कि इस summer तुम ज़र enjoy करना डग का एं friend भी होता है जो lake के बास एक बार में काम करता है डग अपने friend से मिलता है उसका friend कहता है कि इस बार summer में बहुत सारी लड़की आई है हम बहुत मज़े कर सकते हैं यह दोनों इस चुट्टियों को लेकर बहुत ही excited होते हैं इसके बाद हम बार में देखते हैं कि वहाँ एक शेरीफ है जो शेरीफ है इसे टाउन में सब लोग जानते है और यह बहुत ही friendly type का भी है इसे टाउन को safe रखने है और टाउन की इज़द भी maintain रखनी है इसके लिए और कुछ भी ज़रा out of the way भी जा सकता है पर फिर भी ओर आल यह अच्छा गारेटर होते है डग के नेवर में एक house है जो अभी खाली है पर एक दिन डग काम से घर पर आता है तब उस घर पर कोई आय हुए है एक millionaire जिसका नाम है Elliot और उसकी वाइफ लीना यह घर देख रहे है लीना बहुत beautiful है तो डग अपनी खिड़की से लीना को check out करता है लीना को और भी करीब से देखने के लिए डग बहार आ जाता है और अपनी साइकल वो रिपेर कर रहा है जब रिटेंड करता है नेक सिन में हम देते है कि डग और उसका फ्रेंड एक जगा रेड़ी करते है वहाँ पर बेड़ अगरा वो लगा कर रहा थे यानि जे लेड़कियों के साथ वहाँ हैंग आउट कर सकते है मिलीनेर जिसका नाम था इलिएट जो घर देख रहा था उसने अब ये घर भाय कर लिया है डग जब काम से घर आता है तो डग के पैरेंट्स इस मिलीनेर यानि कि इलिएट से बात ही कर रहे है इलेट ने अभी अभी house buy किया है तो उससे हो जान पैचान बना रहे है डग भी यहाता है और इलेट से मिलता है इलेट के पास एक शानदार boat है इनी बातों-बातों में डग के parent कहते हैं कि डग को boat के बारे में बहुत कुछ बता है एक्चुली डग के grandfather के पास बहुत बड़ी boat थी डग उस boat को repair करने में उनकी मदद करता था इलेट को भी उसके boat के लिए help चाहिए तो डग को कहता है क्या तुम मेरे लिए काम करोगे और डग भी इसके लिए मान जाता है नेक्स दिन सुबा जब डग इस boat पर काम कर रहा होता है तभी हम वहाँ लीना देखते है लीना बात करकर बाहर आती है और डग उसे check out करता है लीना फिर से shower के लिए वहाँ जाती है और डग उसे देख सकता है तभी वहाँ इलेट आता है डग से बुछता है कि boat केसी है डग केता है कि इस पर में काम कर सकता हो ये दोनों ज़रा बारियन करते है और वर्किंग आवाज और उसका payment ही decide करते है अब इलेट एक दू दिनों के लिए बाहर जाने वाला है वो डग को केता है कि boat को लेकर मुझे disturb मत करना राद में डग जब अपने रूम में सोय हुआ होता है तो उसे कुछ आवाज या दिया लीना और इलेट जगड रहे है और इलेट लीना को मार रहा है नेक्स्ट मॉर्निंग डग और इलेट फिर से boat के हमिलते है जहाँ पर boat रखी है इस बेव पर एक security guard है जो बहुत ही strict है without इलेट की identity उसे इंटर नहीं होने देता डग और इलेट जब boat पर होते है तो डग इलेट से बुछता है तुम इतने बड़े millionaire हो इतने सारे बैसे तुमारे पास आये कैसे इलेट कहता है कि मैं stock investor हूँ जब सब लोगों को लगता है कि इन stock में invest करना बहुत ही risky है तो मैं कर डालता हूँ पर इसी वज़े से बहुत सारे पैसे मिल जाते है डग रूमे होता है और फिर से लीना को घर से बाहर जाते होए देखता है थोड़ी देर में लीना की चीक उसे सुनाए देती है वो जल्दी से बागते है और लीना के पास आता है लीना की गाड़ी में उसे spider दिखा था इसे वज़े से वो डर गई थी है डग इस spider को निकाल देता है यहाई सिन में हम देखते है कि लीना डग के बहुत ही करीब आ गई थी यह उससे flirt कर रही थी इसी दिन रात में डग अपने काम से वापस आता है तो लीना उसका बहारी वेट कर रही होती है लीना उससे गे थी है उसके घर की उसने चावी खो दी इसी वज़े से वो अंदर ने जा सकती है वो डग से हेल्प मांगती है डग भी हेल्प करने के लिए चला जाता है वो अंदर जाने के लिए कुछ भी वेट ढून नहीं पा रहा तो इसलिए खिटकी तोड़ कर वो अंदर जले जाते है दोनों अंदर आने के बाद लीना उससे beer offer करती है डग जब खिटकी से अंदर आ रहा था तो उसे एक चोट लग की थी लीना इस चोट को देखती है और उसे साफ वेगरा करती है लीना डग को कुछ सिगनाज देती है तो डग लीना को किस करता है और इसके बाद ये दोनों intimate हो जाते है ये डग का फर्स टाइम था सब सुबा होती है तो लीना डग से कहती है किसी को भी इस चीज़ के बारे में पता नहीं चलना चाहिए नेक्स डे डग जब अपने फ्रेंड के साथ होता है तो उसका फ्रेंड फिर से लेटकियों के बारे में बात करता है पर डग इस बार इंट्रेस्टेट नहीं है जब डग इलियेट के बोट पर काम करते है तो वहां लीना आती है इस दरह से अपनी रिलेशनशिप वो कंटिनू करते है जब इलियेट टाउन में वापस आता है तब भे छुप छुपा कर एक दुसरे से मिलते ही रहते है इलियेट जब बोट को देखता है तो डग ने बोट पर सही सही काम नहीं किया है वो उसे बहुत डाटता है इलियेट उसे कहता है कि मेरी तरह तुम बनो ऐसा मुझे लगता है इसलिए में तुम्हें डाटता हो जब आदमी अच्छा काम करता है और कुछ पा लेता है उसके बाद आपको लगता है कि आपकी लाइफ में आपको कोई एप्रिशेट करे वो अब लीना के बारे में बात करा है उनकी रिलेशन्शिप किस तरह से इलेट को लगता है कि लीना उसे एप्रिशेट नहीं करती इसी वज़े से इन दोनों में दरार है डग को पता है कि इलेट किस बारे में बात करा है डग केता है कि अगर आपको लगता है कि कुई आपको एप्रिशेट करे तो उन्हें भी उस तरह से respectfully treat करना चाहिए ये conversation यही end हो जाती है हम फिर से लीना और डग बेड़ में दिखते है लीना डग से यह दिये कभी-कभी मुझे लगता है कि हम जो कर रहे हैं एक गलत कर रहे हैं तुम्हारा यूथ में चुरा रही हूँ डग कहता है कि मैं खुश हूँ मुझे कुछ भी फरक नहीं परता यहाँ पर डग लीना के पहरे पर एक half heart देखता है इसके बारे में डग उससे पुछता है तो लीना कहती ही कि मेरा एक lover था उनकी love story complete नहीं हो पाए यह एक आदा heart है और दूसरा आदा heart उसके lover के पास है लीना डग को एक cell phone भी देती है वो एक दूसरे को text कर रहे है, बाते कर रहे है इसके बारे में किसी को पता नहीं चले लीना डग से कहती है कि इलेट बहुत ही danger साथ में है हमें बहुत ही छूपकर रहना पड़ेगा एक दिन इलेट लीना और डग को लेकर boat पर आता है लीना boat का flap open करकर इलेट को मारने ही कोशिच भी करती है पर इलेट इसे notice नहीं करता जब इलेट ज़रा boat में वीजी हो जाता है तो लीना डग से कहती है कि वो अब इलेट के साथ नहीं रह सकती है लीना के body पर एक मारक है जिसका मदलब है इलेट ने उसे बहुत मारा था रात में लीना डग को हस्पिटल गुरा ती है इलेट ने आज उसे बहुत मारा है डग कहता है कि हमें पुलिस के पास जाना चाहिए तो मैं सब को सही सही बता देना चाहिए लिना कहीं थी कि मैं नहीं कर सकती इलियट बहुत ही पावर्फुल है और हो कुछ भी करेगा पर उस पर ही इलजाम नहीं लिखने देगा वो जैल से चल इलियट को डिवास देगी ये डग से कहती है इलियट अब थोड़े दिनों के लिए out of town जाता है डग ने अपने friend के साथ लिना के बारे में बात की थी डग उसके बाद लड़कियों में interested नहीं है तो उसके friend को शक जाने लग जाता है कि डग और लिना का कुछ ना कुछ तो है जब डग घर पर आता है तो वहाँ already लिना है डग बहुत ही डर जाता है कि उसके parents भी उसके घर पर है लिना डग से बुच्छ दिये क्या कुछ भी हो जाए तो मेरा साथ तो के डग इस पर हा कहता है और लिना उसे बाद में घर पर आने के लिए कहती है जब डग लिना के घर पर आता है तो वहाँ इलिएट की body पुड़ी हुई है लिना कहती है कि वो मुझे बहुत मार रहा था इंपल्स में आकर उसके सर पर उसने fire इंस्टुकेशर से हमला किया डग बहुत ही डर जाता है वो कहता है कि पुलिस को हमें यह सब बता देना चाहिए लिना इसके लिए नहीं मानती वो कहती है इलिएट की family बहुत ही powerful है वो कभी भी नहीं चाहेंगे कि code में बात जाए कि इलिएट मुझे मारता था यह सब blame वो मुझे पर ही लगा देंगे डग कहता है कि हम इसे handle नहीं कर सकते है इना कहती कि सच कह रहे हो तुम अभी भी बच्चे ही हो और मैं तुम पर यह सब responsibility नहीं डाल सकती है इसके बाद डग भी इसे cover करने के लिए मान जाता है डग लीना सकता है जिस तरह से सब कुछ चल रहा था इसे तरह से हम normal behave करेंगे डग अपने काम के लिए जाता है रात में घर पर वापस आता है वो एक plan मनाता है इलिएट की तरह dress up करता है और boat के पास जाता है boat जहार रखी हुई है वो हमें पता है कि एक strict security guard है डग ने इलिएट की तरह ही कपड़े बेन है तो नोटीस तो गरता है पर इसे जाना देता है इलिएट की body boat में डग रख देता है आगे चल के इस boat को आग लगाता है और घर पर आ जाता है नेक दिन पुलिस को body मिलती है और लिना को खबर देने के लिए हो जाते है रात में डग अपने friend के साथ बार में काम कर रहा है वहाँ पुलिस officer भी आय हुए है शेरिफ से बात कर रहा होता है तब ही डग को यहाँ पता चलता है कि लिना को insurance से 10 million dollars मिलने वाले है इसकी investigation करने के लिए insurance detective भी आने वाली है यह बहुत strict है नेक्स डेइ insurance detective शेरिफ से मिलती है इसका बहलाई कैसे और यह inexperienced है यह शेरिफ तुरन जान लेता है शेरिफ सब cooperation करने के लिए भी ready है लिना को भी investigation करने के लिए police station में बुलाया जाता है यह direct to लिना से उसके marriage कैसी चल रहे थी इसके बारे में बूशती है लिना ने ही insurance किया है इस तरह से direct to इसी investigation करती है लिना इस पर चिर जाती है और उसके lawyer के साथ वो चली जाती है हमने previous में देखा था कि security guard ने notice किया है कि Doug Elliot की तरह address up करके जा रहा है उसे लगा था कि Doug Elliot ही है वो sheriff के पास जाता है वो कहता है कि मुझे लगता है कि उस दिन boat पर Elliot नहीं था तो और कोई था sheriff और भी investigation करने के लिए guard को ले जा रहा होता है यह gas station पर रुखते है तब वहाँ Doug भी है डग शेरिफ के पास सुन लेता है और security guard से बात करने लग जाता है यह guard उसे कुछ भी नहीं बताता शेरिफ यहाँ notice करता है कि Doug को suddenly इस case में क्यों interest है next scene में शेरिफ और डिरेक्टू लेडी यह दोनों लिना के घर पर आते है वहाँ पर कुछ evidence मिल सके इसके इसके लिए डोने लगते है शेरिफ नोटिस करता है कि इस घर से Doug का bedroom दीखता है इसका मतलब है Doug लिना को देख सकता था यही घर की investigation करते हुए डेटू को broken खिड़की मिल जाती है प्रिवेस में आपने देखा है कि Doug नहीं यह खिड़की तोड़ी थी और वो injured भी हो चुका था यानि कि इस खिड़की पर उसका blood है इसके sample वेगर वो सब ले लेते है Doug को भी investigation करने के लिए पुलिस लेकर जाते है Doug को इलेट के बारे में बुछते है Doug केता है कि यह लेट बहुत सारा drink करता था डिड़की लिणा के बारे में उससे बुछती है Doug लिणा के बारे में कुछ जादा बताता नहीं तो डिड़की गएती है यागर तुम कुछ चुपा रहे हो तो तुम पर भी serious charges लग सकते है Doug के parent यहाँ ओफेंड हो जाते है और Doug को लेकर चले जाते है Doug को यहाँ पता चलता है कि लिणा पुलीस को बता रही थी कि उसे कोई stalk कर रहा था यानि कि उसका कोई पीछा कर रहा था Doug को फिल लिणा उनकी cigarette जगा पर मिलने के लिए बुलाती है यह वही cigarette जगा है जो डग ने और उसके friend ने ready की थी डग लिणा से पुछता है तुमने ऐसा क्यों कहा कि तुम्हारा कोई पीछा कर रहा था लिणा कहती है उसे बहुत सारे सवाल लोग पुछ रहे थे इसलिए हम इने कुछ भी पता दिया लिणा डग से कहती है हम दोनों में कोई भी relationship था यह हमें छुपा कर रखना है इसलिए उनके cell phone वो डग को destroy करने के लिग गयती है डग यह cell phone इसी घर में छुपा कर रख देता है डग लिणा से पुछता है कि अब हम दोनों का क्या होगा लिणा बोलती है कि अग्रे साल तुम college चले जाओगे हम दोनों एक साथ तब रह सकते है अब इन दोनों के एक दूसरे से distance maintain करना है डिरेक्ट्व नहीं खिर्की से जो blood sample लिया था वो डग से वो match करवाना चाते है डग के खिलाब उन्होंने warrant भी लाया हुआ है वो उसे police station जब ले जा रहे होते है तो डिरेक्ट्व डग से कहती है कि मुझे पता है कि क्या हुआ है लिना तो यह फसाना चाती है तुमारा बर्ट खिर्की से match होगा और लिना ने कहा था कि उसका पीच्चा कोई कर रहा था इन सब evidence को लेकर हम conclude कर सकते है कि तुमने ही Elliot को मारा है तुमारे पास अभी भी time है तुम सब को सच बोल दोगे तो तुम यहाँ से निकल सकते हो Elliot बहुती डर जाता है और वो investigation के लिए अब नहीं आना चाता वो directly अपने friend के पास आता है उससे सब कुछ सही सही बोल देता है उसका friend भी इस पर believe करता है उसका friend कहता है तुमारे पास कुछ तो प्रूव होगा कि लिना और तुम में कोई relationship थी Doug को फिर याद आता है कि cell phone ही है इन दोनों को देख लिया था उस gardener से शेरिफ को सवाल पूछने के लिए कहकर चला जाता है जब शेरिफ और Doug बात करे थे तो भी शेरिफ ने Doug को पानी दिया था इस glass में इसे शेरिफ fingerprint निका लेता है Doug जब घर पर आता है उसके parents को लिना की underweight Doug के पास मिली थी Doug उन्हें सब को सच सच बता देता है तो गहता है कि मैंने murder नहीं किया है तो भी वहाँ हमें शेरिफ आता हुआ दिखता है शेरिफ को अभी अभी निउस मिली है और window से Doug का blood sample मैच किया है Doug डर जाता है और वहाँ से भागता है लिना से मिलने के लिए फिर से वह लेक हाउस पर आता है यहाँ पर वह phone चेक करता है पर लिना ने already वहाँ से गायब कर दिये है एक दूसरे से बात कर रहे है तो यह वहाँ पुलिस आ जाते है लिना अचानक से अपने कपडे फाट देती है और इसा प्रिटेंड करती है कि Doug उसके साथ जबर दिस्ति कर रहा था अब सब कुछ evidence पुलिस के पास है तो उसे arrest कर लेते है डग शेरीफ से कहता है कि मुझे वर believe करो मैंने कुछ भी नहीं किया है अगर तुम मुझे कुछ वक्त दोगे तो यह सब में prove कर सकता हो शेरीफ भी डग पर believe करता है शेरीफ फिर pretend करता है कि ओ ध्यान ने दे रहा था और डग वहाँ से भाग गया डग डारिकली लिना जहावर रह रही है वहाँ पर पोशता है लिना का सब सामान चेक करता है लिना के पास अलग-अलग identity के passport है वहाँ पर उससे phone भी मिल जाता है अचानक से वह डिरेक्ट्यू आती है डग ये phone डिरेक्ट्यू को दे देता है डिरेक्ट्यू कहती है कि thank you तुम मुझे एक बड़ा evidence दे दिया वो फिर शेरिफ को call लगाती है और डग कहा है उसकी location देती है डग को handcuff करती है कहती है कि तुम अभी भी फरार हो जब तक शेरिफ ने आ जाता तुम यही रुकना जब लिना और डिरेक्ट्यू वहाँ से जा रही है तब लिना के पेर पर आदा heart था इसका अलग heart यह डिरेक्ट्यू की पेर पर है जाने कि लिना और डिरेक्ट्यू में इन दोनों में relationship थी तो उससा figure out करता है तो शुरू से लिना का plan था कि वो Elliot को मार देगी और सब insurance के पैसे ले लेगी इसलिए उसने डग को frame किया है डग जो सबूत दे सकता है कि लिना में और उसमें कुछ relationship थी वो सिर्फ phone है और यह phone भी अब डिरेक्ट्यू के पास ही है वो अब बड़े trouble में है और इसके लिए jail जाएगा वो उस handcuff से बाहर निकलने के लिए और लिना और डिरेक्ट्यू को पकड़ने के लिए बहुत try करता है पर इक करने पाता डिरेक्ट्यू और लिना आगे जाती है फिर से वापस आ जाती है जादे जाते लिना फोन उससे देख कर जली जाती है डिरेक्ट्यू भी लिना से मिली हुई थी इसे वाज़े से लीना को इंशूरंस के पैसे भी मिल जाते है जब तब पूलिस डग को लेने के लिए आते है तब दग लीना और डिरेटू यह दोनों वहाँ से अलग कंट्री में भाग चुके है डग गिल्टी नहीं है यह वह फोन से प्रूव कर देता है पर फिर भी थोड़े दिनों के लिए उसे जेल जाना पड़ते है फिर सो अपने घर पर आते है अब वह हमसे बात कर रहा है वह हमसे कहते है कि मैं अभी भी लीना को याद करता हूँ वह हमसे कहते है कि अगर मुझे फिर से से कंट चांस मिले तो मैं कुछ भी अलग तरीकिसे नहीं करूँगा यह यह मूवी इंडो जाती है तब तक लिए थैंक्यू